देश की प्रथम बहिला वित्तमंत्री, निर्मला सितारबंजी और उनकी टीम को मैं citizen friendly, development friendly और future oriented budget के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ. ये देश को समरुद्ध और जन जन को समर्थ बनाने वाला budget है. इस budget से गरीब को बल मिलेगा, युवा को बहतर कल मिलेगा. इस budget के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी, विकास की रप्तार को गती मिलेगी. इस budget से टैक्स व्यवस्ता का सलरी करना होगा, इन्फा स्ट्रक्चर का आधुनी करना होगा. ये budget उद्यम और उद्यमियों को मजबुत बनाएगा, देश के विकास में महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा. ये budget सिख्षा को बहतर बनाएगा, आर्टिफिशल इंटलिजेंस और स्पेस रिसर्च के लाब को लोगों के बीच पहुँचाएगा. इस budget में आर्थिक जगत के reform भी है, आम नागरिक के लिए ease of living भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है. ये budget एक green budget है, जिसमें पर्यावरान, electric mobility, solar sector पर विशेस बल दिया गया है. पिछले पांच साल में देश निराकर्चा के मातावरन को पीछे छोड़ चुका है, उस में मातावरन से बहार निकल गया है. अज़ देश उम्मीदों से भरा हुआ है, आत्म विश्वास से भरा हुआ है. बिजली, गैस, सड़क, गंदकी, प्रस्टाचार, वी आईपी कल्चर, अनेक अनेक कठिनाईया, सामान ने मानवी को, अपने हक के लिए, जद्दो जहाद की जिन्दगी, याने एक प्रकार से खुज से उसको जूजना पड़ता था. उसको कम करने के लिए, हमने लगाता प्रयास किये है. सफलता में मिली है. आज, लोगों के जीवन में, नई आकांच्छाएं और खूप सारी अपेक्षाएं हैं. ये बजेट, देश को विश्वाद दे रहा है, कि इने पूरा किया जा सकता है, ये विश्वाद दे रहा है, कि दिशा सही है, प्रोसेस ठीक है, गति सही है, और इसलिए लक्ष पर पहुंचना भी निस्टित है. ये बजेट आशा, विश्वार और आकांच्छा का बजेट है. ये बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा. ये बजेट वर्द 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा. पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलित, पीडित, सोसित, वंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए. अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा. पांच ट्रिलियन डॉलर एकोनमी, यानि की पांच लाग करोड डॉलर की अर्थे बवस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी. बजेट में, क्रिसी छेत्रे में स्ट्रक्ट्रल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है, पी एम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगभग 87,000 करोड, 87,000 करोड रुपिये का ट्रांस्पर हो या 10,000 से जादा फार्मर, प्रोडूसर, और नेशन, एपपी ओ का संकल्प मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संपदा योजना हो या नेशनल वैर हाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है, बर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भू ग्रामीन अर्थेववास्ता में निवेस बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे, जन शक्ती के बिना जल संचय संभव नहीं है, जल संचय जन अंदोलन की भावना से हो सकता है, इस बजेट में वर्तमान ही नहीं, भावी पीडी की चिंता स्वच्छ भारत मिशन की तरह हर गर जल का अभियान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा, बजेट में लिए गए फैसले, अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही, नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे, य आपकी अपेक्षाओं का, आपके सपनों का, आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक अइतिहासिक कदम है, मैं कल काशी में इस विशे पर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ, लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्तमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, और भारत के समी नागरिकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकावनाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद